नमस्ते, स्वागत है आपका एक बार फिर से संस्कृत सीखने की इन कक्षाओं में। आज हम सीखेंगे संस्कृत से सरल वाक्य रचना, कि Sanskrit Bhasha में वाक्य कैसे बनाए जाते हैं, सेंटेंसेस कैसे बनेंगे। पर इससे पहले क्या आपने अब तक ये सब चीज़ें सीखी हैं? एक बार देखिए। वर्णोच्चारण की प्रक्रिया, हाँ, पद, लिंग, वचन, पुरुष, काल, शब्द रूप तथा धातु रूप। अब तक आपने पहले की कक्षाओं में ये अवश्य सीखा होगा, अगर नहीं तो एक बार ज़रूर दोहराएँ, क्योंकि इनसे ही वाक्य बनेंगे। इन्हीं सभी चीज़ों का, इन्हीं सभी अवयवों का वाक्य में प्रयोग होता है। तो अब मैं ये मानकर चल रही हूँ कि आपने ये चीज़ें सब सीखी हैं और आज हम आगे वाक्य बनाना सीखेंगे। तो अब जैसे वाक्य मैं बोल रही हूँ, आप सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, तो क्यों सीखना वाक्य है? तो जैसे अभी सबसे पहले ही कहा था कि हम 80% संस्कृत जानते हैं, 60 से 80, 70, 80, हर किसी का थोड़ा बहुत अलग-अलग हो सकता है, पर हम जानते हैं, बस ध्यान देना है। तो जैसे वाक्य आप जान रहे हैं, समझ रहे हैं, फिर भी हम उनके एक डेफिनेशंस, उनका स्वरूप, उनका किस तरह से प्रयोग किया जाता है, ये इस कक्षा में सीखेंगे। तो सबसे पहले तो वाक्य क्या है? तो देखिए, वाक्य कोई भौतिक विषय नहीं, ऐसे नहीं है कि कोई फ़ोन है, कोई आपके सामने कोई टीवी है, वो एक वस्तु है, जैसे मैटर, मैटर है, फिजिक भौतिक चीज़ है, ऐसे वाक्य नहीं है। ये कोई भौतिक विषय नहीं है, कोई सब्जेक्ट ऐसा नहीं है, न कोई ये वस्तु है, बल्कि क्या है, ये हमारे भावों को, जैसे अब मेरे भावों को आप तक जो पहुंच रहे हैं वो इन्हीं वाक्यों के माध्यम से पहुंच रहे हैं। तो वाक्य क्या है? जो अर्थ की प्रतीति कराने वाले शब्द समूह हैं उनको वाक्य कहा जाता है। और हर किसी वाक्य में दो मुख्य भाग होते हैं, अंग होते हैं। एक होता है उद्देश्य और दूसरे को हम कहते हैं विधेय। उद्देश्य का अर्थ होता है कि वाक्य का वह हिस्सा जो हमें वाक्य में जो कुछ हो रहा है उसकी सूचना दी गई, जिसको हम एक तरह से कह सकते हैं कर्ता। जैसे वह जाता है, इसमें वह उद्देश्य है। और विधेय क्या है? जो उद्देश्य के विषय में हमें कुछ सूचना दे, उसके बारे में बता रहा हो, उसको विधेय कहते हैं। ठीक है।
अब एक बार हम देखते हैं वाक्य की परिभाषा संस्कृत के ग्रंथों में या संस्कृत के आचार्यों ने किस रूप में दी है। हम एक तरह से फॉर्मली जान रहे हैं कि वाक्य क्या है, कि जो भाव हैं उन भावों को हम जिन सार्थक शब्दों के समूह से अभिव्यक्त करते हैं वो शब्दों का समूह वाक्य कहलाता है, ये आप जान रहे हैं। फिर भी 20% और संस्कृत अच्छी सीखने के लिए संस्कृत के आचार्यों ने कैसे वाक्य की परिभाषा दी है, ये है हम देखेंगे। वार्तिककार कात्यायन हुए। वार्तिक का अर्थ होता है जैसे पाणिनि ने सूत्र लिखे, उन सूत्रों में उन्होंने जितने उस समय पर भाषा में प्रचलित शब्द हैं उनको उन्होंने सूत्रबद्ध किया। उनमें से जो बचे हुए थे, कुछ अवशिष्ट रह गए, उनके और जो एक तरह से उपसूत्र बनाए, उनको पूर्ण करने वाले, उन सूत्रों को कंप्लीट करने वाले, उनको कहा जाता है वार्तिक। ये कात्यायन हुए जो पाणिनि के बाद उन्होंने उसकी और अधिक एक्स्ट्रा चीज़ें बढ़ाने के लिए और सूत्र बनाए, उनको वार्तिक कहा गया। तो पाणिनि ने कोई वाक्य की डेफिनेशन अपनी अष्टाध्यायी में नहीं दी, वार्तिककार कात्यायन ने दी। और क्या कहा, ये संस्कृत दोहराएंगे, आख्यातम सावयव कारक विशेषणम वाक्यम, कि आख्यात पता होना चाहिए अब आपको आख्यात क्या, अर्थात क्रियापद, और वो क्रियापद कैसे हो, अवयव सावयव, स मतलब विद, विद अवयव मतलब सहित, सहित को हम विद कह रहे हैं इधर इंग्लिश में, कि अवयव के सहित, कारक के सहित और विशेषण के सहित जब हम क्रिया का प्रयोग कर रहे होते हैं तो ऐसे उनको क्या कहा जाता है, वाक्य। जैसे कारक सहित कि ग्रामम गच्छति, वह गांव को जा रहा है, जाने की क्रिया में गांव भी हमारा एक टारगेट है, तो वह जाने की क्रिया के लिए एक कारक बनता है, तो ये कारक सहित है। इनको आगे और भी सीखेंगे। विशेषण सहित जैसे सुष्ठु पच, पचती, अच्छा पका रहा है, तो पकाने का विशेषण प्रयोग किया जा रहा है, इसलिए ये क्या कहलाएगा, एक विशेषण सहित वाक्य है। एक उन्होंने और परिभाषा दी वाक्य की, एक तिंग वाक्यम। दूसरा क्या दिया, एक तिंग वाक्यम, कि जिसमें एक तिंगंत शब्द अवश्य हो, पद हो, उसको क्या कहा जाता है, वाक्य। कि बहुत सारे शब्द हैं जहां पर हमें एक तिगंत मिल गया, वो collection of word is sentence, वाक्य। तो अगर मान लीजिए बहुत सारे हों तो वो अनेक वाक्य हो जाएंगे, एक वाक्य नहीं, एक वाक्य में एक होता है। जैसे अब बोलते हुए बहुत सारी बार मैं क्रियापदों का प्रयोग, वर्ब्स आ रही हैं बोलते हुए, तो अनेक वाक्य हैं, और कई बार एक मिश्रित वाक्य भी हो जाता है, ये अभी आगे ही सीखेंगे।
तो क्या हुआ? एक तिंग वाक्यम कि जो एक तिगंत जिसमें आ जाए, तिगंत वही क्रियापद वर्बल फॉर्म्स जब संस्कृत की वर्ब धातु हमारी फॉर्मेशन में चेंज होती है अलग अलग कालों में उनका रूप चलते हैं, उनको तिगंत कहा जाता है, ये आप पहले जान चुके हैं। तो ये सब क्या कहलाते हैं? वाक्य। भाषा में या बोलने में वाक्य ही प्रधान होता है। उस वाक्य के आधार पर हम धातु, प्रत्यय, अवयव, विशेषण, ये सब उसमें से उसके और अलग अलग टुकड़े करते रहते हैं। वैसे बोलने में या लिखने में भी वाक्य की प्रधानता होती है। हमारा सोचना, समझना, बोलना या किसी भी भाव या अर्थ को हृदयंगम करना, समझना, सब कुछ किसमें होता है? वाक्य में ही होता है। अतः इस दृष्टि से वाक्य अपने आप में एक पूर्ण इकाई है। एक वाक्य एक पूर्ण, पर कई बार हमारे भावों को हम एक वाक्य में नहीं कह सकते। कई बार कह भी सकते हैं, जैसे कि उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथ ही। ये एक वाक्य है कि मेहनत से ही सभी कार्य सिद्ध होते हैं, केवल मनोरथ, केवल मन में सोचने से ही कि हाँ मुझे संस्कृत आ जाए, बड़ी अच्छी लगती है, नहीं होगा। तो ये सभी का पूरा का पूरा भाव इस एक वाक्य में आ रहा है। तो वाक्य अपने आप में एक पूर्ण इकाई है। जैसे वर्ण अपने आप में एक पूर्ण इकाई नहीं है। क कहा तो ये किसी अर्थ की प्रतीति नहीं कराएगा। आप एक पद कहिए, मान लीजिए राम, ये एक पद कहा, तो ये क्या राम क्या, अनेकों प्रश्न खड़े हो जाएँगे अगर अकेला एक ये पद बोला। ऐसे ही गच्छति, ये बताया था क्रियापद हमारा एक खंड वाक्य जरूर है, क्योंकि गच्छति हमें ये बता देता है कि कोई कर्ता, कोई मतलब एक व्यक्ति है जो कि प्रथम पुरुष का है, वह जा रहा है और प्रेजेंट टाइम है। ऐसी कई चीजें गच्छति ये एक क्रियापद बताने में समर्थ है। Sanskrit Bhasha के धातु रूप एक खंड वाक्य हैं, पूरे एक बड़े वाक्य का एक छोटा हिस्सा अवश्य होते हैं, परंतु वाक्य क्या है, अपने आप में एक पूर्ण इकाई है। जो पद और शब्द हैं वो उस वाक्य के छोटे-छोटे अंश हैं, टुकड़े हैं। वाक्य और इस पद को लेकर के, जैसे भी पदों से ही वाक्य बन रहे हैं, शब्दों से ही वाक्य बन रहे हैं, जो भारतीय मीमांसक हैं, मीमांसक मतलब एक होते वैयाकरण जो व्याकरण की दृष्टि से सोचते हैं, एक हुए हैं जो मीमांसा दर्शन के अनुसार शब्दों को अर्थ प्रतीति में प्रयोग करते हैं, वो मीमांसक हैं। उनमें थोड़ा-थोड़ा मतभेद है, उनमें भी आगे दो वाद हैं, दो ग्रुप चले मीमांसकों में, अन्विता भेदान्वयवाद एक ये है और एक है अभिहितान्वयवाद।
तो अन्विताभिधानवाद के अनुसार क्या है, वाक्य ही सार्थक है, कंप्लीट है, पद और शब्द उसके एक एक हिस्से हैं, उसके तोड़े हुए अंश हैं। और दूसरा अभिहितान्वयवाद, वो क्या कहते हैं कि पद सार्थक है, कि आप सार्थक पद प्रयोग करेंगे तभी वाक्य कंप्लीट होता है और इन्हीं पदों को जोड़ने से ही एक वाक्य बनता है। वो इस तरह से कहते हैं। दूसरे वाले क्या कहते हैं कि वाक्य पूर्ण है, पद उन सब के एक एक हिस्से हैं। और वाक्य पदीयकार भर्तृहरि, राजा भर्तृहरि हुए, उन्होंने नीति शतक, श्रृंगार शतक, वैराग्य शतक जैसे काव्य ग्रंथ भी लिखे हैं और उन्होंने एक वाक्य पदीयम व्याकरण का एक ग्रंथ भी लिखा है, दर्शन का कह सकते व्याकरण दर्शन का। उस ग्रंथ का नाम है वाक्य पदीयम। उन्होंने भी क्या कहा कि वाक्य की सत्ता है वही वास्तविक है। और ये मत जो आधुनिक भाषा विज्ञान है, लिंग्विस्टिक्स है, वो भी मानता है। वो क्या कहता है आधुनिक भाषा विज्ञान, भोलानाथ तिवारी के अनुसार है यह कि वाक्य भाषा की वह सहज इकाई है जिसमें एक या अधिक शब्द होते हैं तथा जो अर्थ की दृष्टि से पूर्ण हो या अपूर्ण हो। कहा था ना कि कई बार हमारे अर्थ को, हमारे भावों को एक वाक्य पूरा नहीं कह सकता, तो एक वाक्य कई बार तो पूर्ण रूप से कह देता है, कई बार नहीं कहता। तो वो जो शब्द हैं, अनेक शब्द, वो चाहे पूर्ण हो या अपूर्ण हो, व्याकरणिक दृष्टि से अपने विशिष्ट संदर्भ में अवश्य पूर्ण होता है। साथ ही उसमें प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से कम से कम एक क्रिया अवश्य होती है। उसके बाद भारतीय आचार्यों में विश्वनाथ आचार्य हुए। उन्होंने कहा कि एक वाक्य में कम से कम ये पांच चीजें तो अवश्य होनी चाहिए, तभी वह वाक्य कहलाएगा। ऐसे नहीं है कि दुनिया जहान में जितने शब्द हैं उन सबको एक जगह इकट्ठा लिख दिया और जो वाक्य बन गया, नहीं। उनमें क्या होना चाहिए? योग्यता, कि जो भाव हम कह रहे हैं उन भावों को अभिव्यक्त करने के लिए वो पद योग्य हो। जैसे कि कहा गया वह्निना सिंचति, आग से सींचता है, तो सेचने का कार्य, सींचना, जल से सिंचन करते हैं हम, वाटरिंग जो करते हैं, पौधों में पानी डालना, सेचना जिसको कहा, वो जल से किया जाता है। तो अग्नि में सींचने का सामर्थ्य नहीं है, तो इसलिए ये एक वाक्य नहीं हुआ। उन पदों में वैसा ही अर्थ कहने का परस्पर क्या होनी चाहिए? योग्यता, कैपेबिलिटी होनी चाहिए। आकांक्षा, कि जैसे कोई आपने एक पद बोला, उस पद को बोलते ही कोई अपेक्षा ना रहे, आकांक्षा ना हो, कंप्लीट आपके उस भाव को वो कहने में सारे के सारे शब्द कहने में समर्थ हों, आकांक्षा न रहे, ये भी एक विशेषता उन शब्दों या पदों में होनी चाहिए। तो वाक्य के शब्दों में अर्थ की पूर्ण प्रतीति कराने की क्षमता हो, ताकि श्रोता या पढ़ने वाला पाठक को भावपूर्ति के लिए कुछ और सुनने या पढ़ने की आकांक्षा ना रहे।
अगली एक और विशेषता होनी चाहिए, आसक्ति, अर्थात वाक्य में जो शब्द हैं वो परस्पर नजदीक हों। ये नहीं एक वाक्य आज बोल, एक शब्द आज बोला कि राम, एक आप एक घंटे बाद बोल रहे हैं पढ़ता है, तो ये दोनों राम और पढ़ता है परस्पर किसी भी भाव को अभिव्यक्त करने में समर्थ नहीं होंगे। तो इनमें आसक्ति, समीपता, नजदीकी होनी चाहिए। तुरंत एक के बाद दूसरा जब शब्द कहा जाएगा तभी वो एक वाक्य बन पाएगा। और क्या कहा? सार्थकता। वाक्य के शब्द सार्थक होने चाहिए, ऐसे ही नहीं कि उनका कोई अर्थ ही ना हो। ठीक है, तो सार्थक शब्दों को वाक्य में प्रयोग करना चाहिए। पांचवा है अन्विति। शब्दों में अन्विति, अन्वय, कि जैसे जो शब्द या पद नाउन जिस पुरुष का है उसके अनुसार ही क्रिया हो। जितने वचन का हमारा नाउन है, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, उतने में ही हमारा क्रिया भी एक वचन, द्विवचन या बहुवचन की हो। जैसे ये उदाहरण देखिए, द्वौ बालकौ गच्छामि, ये लिखा दो बालक, और गच्छामि उत्तम पुरुष का हो गया, जो कि क्या कहता है, मैं जाता हूँ, उधर कह रहे दो बालक, तो आपस में इनका क्या है, एक कॉन्टेक्स्ट नहीं बन पाया, अन्वय नहीं हो पाया, एक दूसरे के लिए नहीं लग रहे ये शब्द। तो ऐसे ही परस्पर व्याकरण की दृष्टि से उन पदों में अन्वय होना चाहिए, अन्विति होनी चाहिए। तो आचार्य विश्वनाथ के अनुसार एक वाक्य में इन पांच अवयवों का होना, उन शब्दों में इन पांच योग्यताओं का होना आवश्यक है। अब हम विचार करते हैं कि हम कितने तरह के वाक्य बोलते हैं। अब जैसे बोलते हुए कभी मैं प्रश्न उठा करके पूछ रही हूँ, कभी आश्चर्य से पूछते हैं हम, कभी कित, तो कितने प्रकार के हैं। तो जो भाषा जानने वाले हैं उन्होंने व्याकरण के नियमों के आधार पर ये वाक्य के भेद बनाए। एक है आकृति को आधार मानकर, रचना के आधार पर, अर्थ के आधार पर और क्रिया के आधार पर हम सभी वाक्यों को बांट सकते हैं। तो वाक्य का जो पहला भेद था आकृति को, उसके भी दो और भाग हैं, एक है अयोगात्मक, दूसरा है योगात्मक। अयोगात्मक अ मतलब नहीं, योग मतलब आपस में उनका योग ना हो रहा हो, हर एक उसमें अपने आप में अलग-अलग हो, उनको क्या कहा जाता, अयोगात्मक। जैसे इंग्लिश का एक वाक्य है, जॉन किल्ड मैरी और मैरी किल्ड जॉन, तो जॉन ने मैरी को मारा, अगले में मैरी पहले आ गया तो मैरी ने जॉन को। शब्द वही हैं पर उनका स्थान जब अलग-अलग हुआ तो वाक्य का अर्थ अलग हो जाता है। तो जब इसमें अर्थ तत्व अर्थात जो धातु है उसको अर्थ तत्व कहा, और उसके बाद लगने वाला प्रत्यय अर्थात संबंध तत्व, इन दोनों का कोई योग न होता हो, ऐसे वाक्यों में शब्दों का स्थान और क्रम निश्चित रहता है। तो किसी भी शब्द का स्थान बदल जाए या क्रम बदल जाए तो उस वाक्य का अर्थ ही बदल जाता है। इस प्रकार की जो प्रवृत्ति है उसको हम कहते हैं कि एकाक्षर भाषा, जैसे चीनी भाषा है, उस चीनी भाषा में एक एक शब्द के साथ प्रत्यय वगैरह लगा करके नहीं बना हुआ होता, उसको जिस सेंटेंस में वो आगे है, पीछे है, बीच में है, उसके अनुसार उसका अर्थ निकलता है। तो ये अयोगात्मक भाषा में चीनी और कुछ अंग्रेजी भी इसी में ही आती है। जैसे ये उदाहरण था कि जॉन किल्ड मैरी और मैरी किल्ड जॉन, शब्द वही पर उनका क्रम या स्थान चेंज हुआ तो वाक्य का अर्थ भी उल्टा हो गया। दूसरा था योगात्मक, योग होना। किस किस का योग होना? धातु अर्थात अर्थ का और उसके साथ लगने वाले प्रत्ययों का आपस में संबंध होना, वो योगात्मक है। ग्रीक, लैटिन, अरबी, फारसी, संस्कृत, ये सब इस प्रकार की भाषाएं हैं। संस्कृत योगात्मक भाषा है, याद रखना, कोई पूछे संस्कृत योगात्मक, योग होता है उन उसमें शब्दों में किसका? प्रकृति और प्रत्यय का। तो इसमें अगर हम कहीं पर भी लिखें शब्द को वाक्य में आगे पीछे बीच में, उसका अर्थ में परिवर्तन नहीं आता। स्थान से या क्रम से लिखे हुए शब्दों का अर्थ पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि उसमें शब्द के साथ प्रत्यय जुड़े हुए हैं धातु के साथ। जैसे रामः पुस्तकम पठति, राम के पीछे जो ये विसर्ग लगे हुए हैं, योग हो गया यहाँ पर राम के साथ इन प्रत्ययों का। ये हमेशा वाक्य में कहीं पर भी आप इसको रख दीजिए, एज ए कर्ता ही राम को बताएगा कि राम पढ़ता है। हिंदी में अगर शब्दशः अर्थ किया, राम का अर्थ राम, पुस्तकम पुस्तक, पठति पढ़ता है। अब अगले सेंटेंस में देखिए, अगर आप क्रम चेंज कर दें, पुस्तकम पठति रामः, शब्दशः हिंदी में अर्थ करेंगे, पुस्तक पठति का अर्थ है पढ़ता है राम, पुस्तक पढ़ता है राम। तो हिंदी से तो थोड़ा सा एक एक्सेंट कहने से भाव में भिन्नता आती है, पर संस्कृत में इस पर इस तरह से क्रम चेंज होने पर अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं होता। और आगे देखिए, पुत्रेण सह आगतः पिता, हम ऐसे कहें या पिता को आगे रख दें, पिता पुत्रेण सह आगतः, या पीछे रखें आगतः पुत्रेण सह पिता, आगतः पिता पुत्रेण सह बीच में रखें, तो उससे उसका जो मूल भाव है इस वाक्य का उसमें परिवर्तन नहीं आता। तो इसलिए संस्कृत क्या है, एक योगात्मक भाषा, इसके वाक्य योग वाले हैं। हर एक शब्द में धातु और प्रत्यय का एक निश्चित जो योग बन जाता है, उस योग पर उनका स्थान या क्रम में परिवर्तन आने पर अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं आएगा।
दूसरा वाक्य का भेद था रचना के आधार पर। हम जब सेंटेंसेस बनाते हैं, हिंदी हो, इंग्लिश हो, किसी भी भाषा में, कोई बड़े सिंपल सिंपल वाक्यों का प्रयोग करता है, सरल वाक्य हो गए, अहम पठामी। संयुक्त वाक्य कई बार किसी को अब बड़े बड़े लंबे लंबे वाक्य प्रयोग करता है, क्रिया बड़ी लास्ट में जा कर के मिलती है, तो कंपाउंड सेंटेंसेस उनको कहा जाता है। जैसे संस्कृत का एक उदाहरण, रामः गृहम अगच्छत भोजनम च अकरोत्। यहाँ पर दो दो एक्शन एक में बताए गए हैं, दो दो क्रियाएं कि राम घर गया और भोजन भी किया। तो एक वाक्य क्या हुआ, राम गृहम अगच्छत। दूसरा उसका सब सेंटेंस क्या था, रामः भोजनम अकरोत्। और च से ये दोनों जो इंडिविजुअल स्वतंत्र वाक्य थे उनको हमने जोड़ दिया। संश्लिष्ट, कॉम्प्लेक्स और कॉम्प्लिकेटेड सेंटेंसेस भी बनाते हैं कि जिनमें बहुत सारी चीज़ें और छोटे-छोटे शब्द बना करके, बड़ों से छोटे करके, समास लगा करके प्रयोग किया, उनको क्या कहा जाता है कि एक प्रधान उपवाक्य होता है और दूसरा एक से अधिक आश्रित उपवाक्य भी होते हैं। जैसे सोयम गिरि ही प्रस्रवण है यत्र गोदावरी नदी, कि ये वही प्रस्रवण पर्वत है जहाँ गोदावरी नदी है। तो ये, ये एक पर्वत है, उसके साथ में उसकी एक विशेषता जहाँ गोदावरी नदी है। तो ये एक संश्लिष्ट कॉम्प्लेक्स सेंटेंस का एक उदाहरण हुआ। फिर होता है मिश्र वाक्य। उस मिश्र वाक्य में प्रधान वाक्य के साथ साथ ऐसे अनेक उपवाक्य जुड़े हुए रहते हैं। तो ये थे रचना के आधार पर। अब है अर्थ के आधार पर। जो हम भाव हैं, अर्थ कहना चाहते हैं, उसके आधार पर भी वाक्य निर्माण में परिवर्तन आता है। जैसे कभी हम विधान आदेशात्मक कहा कि कर्ता ये दे रहा है कि वह कुछ कर रहा है, जैसे बालक है फलम खादती, बस एक इन्फॉर्मेशन दी गई कि बालक फल खा रहा है। कई बार निषेध मना करने के लिए भी होता है कि स न पठती। हम कभी आज्ञा देने के लिए भी कहते हैं कि त्वम पठ। कभी प्रश्न पूछने के लिए भी हम सेंटेंसेस प्रयोग करते हैं, जैसे कि अपि तपो वर्धते त्वम पठसी, इस तरह के ये वाक्य प्रश्न वाले। विस्मयार्थक आश्चर्य जहाँ हो रहा, अई असौ नरेंद्र है, ये नरेंद्र है क्या? संदेह करते हैं, अपि जीवेत सह, क्या भी वो जी ही रहा है? इच्छा प्रकट करते हैं, जीवेम शरदः शतम, किसी के जन्म दिवस पर हम ऐसे शुभकामनाओं के साथ कि वह सौ वर्षों तक जिए तो जीवेत शरदः शतम, हम जिए तो जीवेम शरदः शतम। तो इस तरह के ये वाक्य हैं। एक भेद और है कि जहाँ क्रिया वाक्य में हो या ना हो उसके आधार पर भी वाक्य में भेद आता है। एक क्रिया युक्त वाक्य, एक क्रिया रहित। क्रिया रहित जैसे गौहु पूज्या, गाय पूजनीय है, तो इसमें कोई क्रिया नहीं है, फिर भी एक कंप्लीट वाक्य है। और क्रिया युक्त के उदाहरण तो आप देखते ही आ रहे हैं। तो इस तरह से ये वाक्य के भेद हैं। और वाक्य तीन प्रकार के और होते हैं, एक है कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। कर्तृवाच्य क्या है? जो सब्जेक्टिव, जहाँ पर हम एक तरह से एक्टिव वॉइस जिसको इंग्लिश में कहते हैं, उस तरह से प्रयोग किए, बालक पढ़ता है, बालक बैठता है, उसमें हम सब्जेक्ट को टारगेट करके, उसको हाईलाइट करके, उसको विशेष रूप दे करके वाक्य बनाते हैं, वो कर्तृवाच्य कहलाते हैं। एक होते कर्मवाच्य, जहाँ पर हम कर्म को प्रधान बनाते हैं। जैसे एक कहा कि राम खाना खाता है, एक हम कहें राम के द्वारा खाना खाया गया, वहाँ खाना जो एक कर्म था, ऑब्जेक्टिव था, वो जब मुख्य हो जाए, क्रिया जब कर्म को बताने लग जाए, उन सेंटेंसेस को हम कर्मवाच्य कहते हैं। संस्कृत में जब इन कर्मवाच्यों का प्रयोग किया जाए तो कर्ता में तृतीया विभक्ति आ जाती है। वैसे कर्ता में प्रथमा है, परंतु जब कर्मवाच्य होगा तो कर्ता में तृतीया विभक्ति का प्रयोग, और जो वर्ब है हमारी उसमें य एक प्रत्यय बीच में, और अंतिम जो जैसे पठती, खादती, तीती था वो ते बन जाता है, पठ्यते, अहम पठामि और मया पठ्यते। तो ये जो य और ते सब क्रियाओं के पीछे ये लगने लग जाएगा और वो क्रिया कर्मवाच्य में परिवर्तित मानी जाएगी। अहम पठामि, अहम यहाँ पर कर्ता और कर्ता में प्रथमा विभक्ति है, परंतु जब मैं इसको कर्मवाच्य अर्थात कर्म को प्रधान मान करके अपना सेंटेंस बनाएंगे तो कर्ता जो है वो तृतीया में अहम की जगह मया और पठामि की जगह पठ्यते, इस तरह से कर्मवाच्य के रूप बनते हैं। एक भाववाच्य और होता, उसमें कर्म नहीं होता सेंटेंस में, अकर्मक क्रिया होती, कोई ऑब्जेक्टिव नहीं होता। कर्म तो जैसे बालक बैठता है, बालके ने स्थीयते, तो बैठने की क्रिया के लिए कर्ता में ही आश्रित है बैठने का जो भाव है, इसलिए ऐसी क्रियाओं के जो वाक्य हैं वो भाववाच्य के रूप में बनते हैं। अब इनसे हम सेंटेंस बनाएंगे कैसे? ये, ये वाक्य के रूप आपने देखे कि इतने प्रकार के वाक्य हैं, वाक्य किसे कहा गया, और इन वाक्यों में से हम संस्कृत जो है वो योगात्मक भाषा है। सो ये सब जानने के बाद हम वाक्य कैसे बनाएं, पहले भी हम ये सीख चुके हैं कि हमारा कर्ता जिस पुरुष का जिस वचन का है, क्रिया भी उसके अनुसार होगी। जैसे इसमें प्रथम एक टेबल जो दी है सामने वो है हमारे सभी एक नाउन्स की, जिसमें कि प्रथम पुरुष में हमने सर्वनाम का प्रयोग किया, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। उसी प्रकार पठ धातु के भी नौ तरह से रूप जो चले हुए हैं। तो अगर कर्ता प्रथम पुरुष का एक वचन है तो क्रिया भी हम प्रथम पुरुष के एक वचन की ही लगाएंगे, सह पठति, वह पढ़ता है। तो इस तरह से Sanskrit Bhasha में वाक्य बनते हैं कि कर्ता के अनुसार क्रिया का प्रयोग किया जाता है। यह है सरल वाक्य रचना बनाने की विधि। जो विशेष हैं और उनमें आगे कारक आ जाते हैं, समास आ जाते हैं, जिनको हम अगली कक्षाओं में सीखेंगे। तो निष्कर्ष क्या बना एक तरह से आज की इस कक्षा का कि वाक्य क्या है, भावों को अभिव्यक्त करने के लिए जिन सार्थक शब्द समूह का हम प्रयोग करते हैं, एक शब्द नहीं अनेक शब्द समूह, एक से अधिक शब्दों का प्रयोग जब किया जाता है, उन शब्द समूहों को क्या कहा जाएगा? वाक्य। और वाक्य आकृति, रचना और क्रिया, रूप आदि के आधार पर लगभग अनेक चार प्रकार के हैं, उनमें भी आगे और भेद ये हमने देखे। तो इतने प्रकार के वाक्य जब हम प्रयोग कर रहे हैं हिंदी में या इंग्लिश में, सभी भाषाओं में, इतने ही प्रकार के लगभग Sanskrit Bhasha में भी हैं। तो आज उन विविध प्रकार के वाक्यों में से केवल सरल वाक्य रचना, उसका एक ही फॉर्मूला है, कर्ता जिस पुरुष और वचन का, उसी के अनुसार हमारी क्रिया भी रहेगी, तो हमारा एक सिंपल वाक्य, साधारण वाक्य बन सकता है। आगे के जो थोड़े से मिश्रित वाक्य हैं, संश्लिष्ट वाक्य हैं, उनमें कारक भी आ जाते हैं, वो हम अगली कक्षा में सीखेंगे। तो आज का ये दोहराएं और पीछे जो हमने पुरुष और वचन कक्षा में पुरुष के अनुसार वचन और उनके अनुसार क्रियापद किस प्रकार प्रयोग किया उसको दोहराएंगे, तो हमें सरल संस्कृत में वाक्य बनाना अवश्य आएगा। धन्यवाद।